नमस्कार मेरा नाम है मुकेज और आज आप लोगों बाता हूँगा तूल्सी ड्रॉप के बारे में तूल्सी ड्रॉप लेने से क्या-क्या फाइदा मिलता है उसको कैसे लेना चाहिए उसका साइट पर क्या है और सब कुछ इस वीडियो में बाता हूँगा तो आप लोगों पास्षी क्योंश्ट है इस वीडियो को लाश्ट देखते रिए और अभी तब मैरे चैनल को साब्स्राइब नहीं किया तो जरू साब्स्राइब कर लिजी तूसी स्रेल पुजा के लिए नहीं तूस्थी आयरवेद में दोसों से भी ज्यादा गंवीर लोगों के लिए एक आयरवेदी और प्राइसदी इलाज है में ये पास वे उंक्ना नाच्रल है , ये एक्वी की तूलसी लएक है हर्गल का टूलसी टूलसी दीरौस एसका कुछ भी सइट के नहीं है पांचम वोक्त तूलसी को मिलें ये टूलसी बनाइय गया है जयसे कि तूल्सी राम तूल्सी कालिक तूल्सी यान कि क्रिषना तूल्सी जंगली तूल्सी यान कि बॉने तूल्सी जोटार हैं ये तूलसी डॉप, सर्थी, कासी, जुकाम, वाटर प्यूरिफायर, सभी में इस तूलसी डॉप को यूज कर सकता हो, इस तूलसी डॉप को किसी भी ऐलोपेदिक आउटलोट में आखानी से, डेढ़ सो रुपया में मिल जाएगा, तूलसी डॉप का इंटीकेसन भी दिया है क्या-क्या किसकेस के लिए एक यूज किया जा सकता है, जय Bau passado कि दूलसी डॉप यूज किया जा सकता है। रेगुलार तुल्सी ड्रब लेने ते आपका इम्मुनिटी सिस्टेम को भी बहुत मुझकुत करता है। इम्मुनिटी सिस्टेम मुझकुत लेते किदी भी वहागा वाइडात और बैक्टरियात होने वाली जो रोग आता है वो नहीं होगा। सभी अहलोविदिक ड्रब्टर आभी तुल्सी ड्रब को और वाइडास के लिए यूज करने के लिए बोल रहा है। तो आप तुल्सी ड्रब बेफिकर लीचे इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। गले में किसी भी बगर पॉब्लम या इंफेक्टर के लिए भी तुल्सी ड्रब यूज कर सकते हो। तुल्सी ड्रब लेने थे गले में जो इंफेक्टर या गला में दर्द होता है वो ठीक हो जाता है। अगर किसी का दातों का पॉब्लम है तो उसके लिए भी तूल्सी डॉप एक बहुत ही लागकरी ओसोद है जैते कि किसी का दातों के दुखाथ या पिर दातों में किड़ा है तो उस जगह में दो मूद कोटन में बहांके उस चागर पर राख दीजिए उसके बाद जो दूर्गन है वह भी काम हो जाता है अगर किसी का किड़ा है उस किड़ा को मानने के लिए बहुत मदर करता है और आपका डातों को बहुत ही आराम मिलता है दूर्टर करेशente के लिए भी तूर्थी ड्रॉप यूजत किया जाता है अगर किसी का डिकव्रेशन जादा हो तो उबी गुलार दो गूंत पानी में एक गलस पानी में anyways तूर्सी ड्रॉप को एक बेस्ट वाटर प्यूरिफाइन के रूप से भी माना जाता है जो साधारण पनी में जो बैक्ट्रिया रहता है उस बैक्ट्रिया को तूल्सी ट्रॉप माट देता है और आपको एक विस्द पनी मिलता है तूल्सी में एंटी एजिंग गुन भी है क्योंकि बहुत सा लोग कम उमर का है ज्यादा ही देखता है या फिर जिसका बाल पाप गया है उसके लिए भी तूल्सी ट्रॉप एक बहुत लागकरी आईर्पेदिक ओसुद है जो ज़्यादा दिखता है बाल बाल जाता है यह थोड़ा डिप्प्रेशन यानि कि तानाव के बचते ज्यादा होता है तूल्सी ट्रॉप रेगुलार ने ते तानाव या फ है तो इसलिए इसको कार्डियम प्रडेक्टिक के रूप से भी जाना जाता है तूल्सी रेगुलार ने ते किदिका अगर उडिन का प्रॉब्लम या फिर कीड़नी का प्रॉब्लम हो तो उसके लिए भी बहुत लागकरी आईर्पेदिक दावा है तूल्सी दोसों से भी ज प्रॉब्लम इम्मूनीडी पावर उस्टिंग गल्म किदिका खारास हो या फिर यूरीन का प्रॉब्लम हर्ड का प्रॉब्लम स्विक मगर रोग के लिए तूल्सी यूज कि आ जा सकता है तो आभी मैं बात करोगा तूल्सी ड्रब को कैसे लेना चाहिए एक लास पानी में चार से पाच ड्रॉप तूलसी ड्रॉप उसमें मिलाएं और उसके बाद 2-3 मिनिट उसको रागने बाद आप भी लीजिए उसको वाटर भी दूरिफाइड हो जाएगा और बहुत सारे लोगों के लिए भी एक एलाज मिल जाएगा आपको और इस तूलसी ड्रॉप को कोई भ पृटर को मिलाने से लावली राव है इस तूलसी ड्रॉप बहुत सा रोगों का एक ट्राकिती गिलाच है तो ए क्वेजिऑ अगर इस वीडियो को आप लोगों अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दिए तभी को स्यार करें और मेरे चनल को अभी तक सब्क्राइब ने क्या तो जोरू सब्क्राइब के लिए मिलता हूं लेक्ट वीडियो में आज के लिए इतना है